नमस्कार, स्वागत है आपका आईपीएल आजकल में और आप देख रहे हैं न्यूज़ 28। मैं हूं आपके साथ हल्का। आईपीएल आजकल, जिसमें हम बात करेंगे आईपीएल से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों के बारे में। बात करते हैं कल के मैच की, जो कि केकेआर और सनराइजर्स के बीच खेला गया था, जिसमें केकेआर ने सनराइजर्स को छः विकेटों से हराया था। जिसमें बात करें वेंकटेश अय्यर की, तो जब से वो टीम में शामिल हुए हैं तब से रनों की गति में भी काफ़ी फ़ायदे आए हैं। तो वहीं दूसरी तरफ दिनेश कार्तिक एक फिनिशर्स के रूप में भी काफ़ी योगदान दे रहे हैं। बात करें कप्तान इयॉन मॉर्गन की, तो उनका दहाई की श्रेणी में आना भी बाकी है। ये थी कल शाम के मैच की जानकारी। अब बात करते हैं कल दोपहर के मैच के बारे में, जो कि पंजाब और बेंगलोर के बीच खेला गया था, जिसमें पंजाब को छः रनों से हार का सामना करना पड़ा था। इसके साथ ही बेंगलोर ने प्लेऑफ में अपनी जगह बना ली है और साथ ही साथ पॉइंट टेबल में भी तीसरे नंबर पर अपना कब्जा बना लिया है। ये थी कल के मैच की जानकारी। तो आइए आप बात करते हैं आज होने वाले मैच की, जो कि दिल्ली और सीएसके के बीच खेला जाएगा। बात करें सीएसके की, तो पिछली बार सबसे निचले स्थान पर रहने वाली टीम इस बार काफ़ी अच्छी वापसी के साथ आई है। पिछले साल चेन्नई प्लेऑफ में डिस्क्वालीफाई करने वाली पहली टीम बनी थी, तो वहीं इस सीजन में प्लेऑफ में क्वालिफाई करने वाली पहली टीम बनी है। बात की जाए दिल्ली की, तो दिल्ली पिछले साल उपविजेता रही थी, वहीं इस साल 12 में से 9 मैच जीतकर 18 अंकों के साथ पॉइंट टेबल पे दूसरे नंबर पर है। बात की जाए चेन्नई की, तो रन रेट के मुताबिक चेन्नई 18 अंकों के साथ पॉइंट टेबल पर पहले नंबर पर है। अब देखने वाली बात ये होगी कि आज के मैच के बाद पॉइंट टेबल में क्या-क्या बदलाव आ सकते हैं। क्या आरसीबी दूसरे नंबर पर आएगी? जानने के लिए देखते रहिए आईपीएल आजकल सिर्फ और सिर्फ न्यूज़ 28 के साथ।